हेलो हाय दोस्तों, welcome to Udaan academy. Udaan digital के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी छात्रों का हार्दिक स्वागत है। तो आइए आज की जो class अपनी रहेगी दोस्त, वो रहेगी SSC जीडी स्पेशल के लिए। जिन भी बच्चों ने SSC जीडी का फॉर्म भरा या भरने वाले हैं, उन SSC जीडी वालों के लिए ये एक class बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगी। यकीन मानिए, आप ये एक पूरी class देखें, शुरू से लेकर एंड तक देखें, आपको बहुत मजा आएगा और चीज़ें इतनी ईजी आपके लिए इतनी आसान हो जाएगी जो आप अभी सोच भी नहीं सकते। तो बस लास्ट तक बने रहना, ठीक है। चलो शुरू करते हैं कहानी को। तो आज का अपना जो टॉपिक रहेगा पहला, वो रहेगा सर अनुपात और समानुपात, ठीक है। अब सबसे पहली कहानी होती है कि क्या होता है अनुपात और क्या होता है समानुपात। तो हम अनुपात को पहले समझते हैं, ठीक है। तो एक छोटा सा उदाहरण लेता हूं, एक छोटा सा उदाहरण लेता हूं और अपन उदाहरण को समझते हैं सर। जैसे मान लो मैं हूं सर, ठीक है, और मेरे यहाँ मैडम है, वाइफ है मेरी, ठीक है। तो जब भी मैं घर से निकलता हूँ, जब भी मैं घर से निकलता हूँ तो मैं कम से कम दो सौ रुपये लेके निकलता हूँ, क्योंकि जब मैं निकलता हूँ तो बाइक लेके निकलता हूँ। तो भाई बाइक पंचर हो जाए, पेट्रोल खत्म हो जाए, तो इसलिए मेरे पास कम से कम दो सौ रुपये का अमाउंट होना चाहिए ताकि मैं प्रॉब्लम में ना फंसूँ, है ना। तो दो सौ रुपये मैं कम से कम लेके निकलता हूँ, मेरी इकोनॉमिकल स्थिति के हिसाब से मैं इतने लेके निकलता हूँ, इससे ज़्यादा मैं एफर्ट नहीं लगा सकता, इससे कम लाऊंगा तो मुझे दिक्कत आएगी। ऐसे ही मेरे यहाँ मैडम है, अगर मैडम कहीं गली मोहल्ले में बाहर निकलेंगी, मार्केट में जाएंगी, तो वो चाहती है कि कम से कम उसके पास, उसके पर्स में कितने रुपए हों, सौ रुपए। कहीं कटलरी दुकान मिले, कोई चीज़ पसंद आ जाए तो मैं खरीद पाऊँ उस चीज़ को, ठीक है। तो अगर हम देखेंगे कि यहाँ दो जीरो से ये दो जीरो आपके कट गए, तो आपके पास जो आंसर आया वो दो अनुपात क्या आया, एक, है ना। तो इसे हम कहते हैं अनुपात। ये जो चीज़ है ये कहलाती है अनुपात। अब समझना मेरी बात को बहुत अच्छे से ना, अब समझना आप, ये दो सौ अनुपात सौ लिखा जरूर है पर ये अनुपात नहीं है। अनुपात हम उसे कहते हैं जो सरल रूप में हो, और सरल रूप ये रहा, इसको अपन कहेंगे सरल रूप। तो किन्हीं दो चीजों में, किन्हीं दो वैल्यूज में कंपेयर करना, ठीक है, और वो सरल रूप में हो तो हम उसको रेशो कहेंगे। दो सौ अनुपात सौ को हम रेशो नहीं कहेंगे क्योंकि ये सरल रूप में नहीं है, ठीक है। अब समझते हैं इससे क्या समझ आता है। इससे समझ में आता है कि मैं अपनी मैडम से डबल खर्चा कर रहा हूं और मेरे यहाँ मैडम मुझसे आधा खर्चा कर रहे हैं, तो इसी को हम कहते हैं रेशो अनुपात। अगर मैं परिभाषा बोलना चाहूं, ठीक है, तो आप नोट भी कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है आपके लिए चीजें, है ना, क्योंकि जितनी चीजों को आप बेस से समझोगे उतने क्वेश्चंस आप इजीली क्रैक कर पाओगे, आसानी से समझ पाओगे, स्पीड मेंटेन कर पाओगे, ठीक है। तो अगर मैं ये कहना चाहूं सर कि दो अनुपात एक आ रहा है, ठीक है, तो किन्हीं भी अनुपात का जो परिभाषा जो क्या हो जाएगा, किन्हीं भी दो चीजों में कंपेयर करना, किन्हीं दो चीजों में कंपेयर करना ही क्या कहलाता है, रेशो कहलाता है। किन्हीं दो चीजों में कंपेयर करना, तुलना करना ही अनुपात कहलाता है, तुलना करना ही अनुपात कहलाता है। पर, पर एक बात ध्यान रखना, आप किन्हीं दो चीजों में तभी तुलना कर सकते हैं जब उनका इकाई, उनका यूनिट स्वयं हो। जैसे उदाहरण से समझिएगा, मान लो मैंने कहा कि मेरा जो वजन है वो पचास किलो है, मेरा वजन कितना है सर? पचास किलो। और मेरे यहाँ जो वाइफ है उनकी उम्र मान लीजिए कितनी है? पच्चीस वर्ष है। तो क्या यार राजा मैं इन दो चीज़ों में तुलना कर सकता हूँ? इन दो चीज़ों में तुलना कर सकता हूँ? संभव ही नहीं है। वजन की तुलना उम्र से कैसे कर सकता हूँ? तो मैं ये कह रहा हूँ कि किन्हीं दो चीज़ों में तुलना करना ही रेशो कहलाता है, पर कब? जब उनकी यूनिट क्या हो? सेम हो। जब उनकी यूनिट क्या हो सर? सेम हो। तो इसमें मैं तुलना नहीं कर सकता, ठीक है। इसका मतलब यहाँ मैं रेशो नहीं निकाल सकता। ऐसे ही मान लो मैंने कहा कि मैंने दो रोटी खाई, मैंने कितनी रोटी खाई सर? दो रोटी खाई। और मैं कहूँ कि मेरे एक दोस्त ने पांच गिलास पानी पिया, पांच गिलास पानी पिया, तो अब सोचो क्या मैं तुलना कर सकता हूँ? क्या मैं इस दो रोटी की तुलना पांच गिलास से कर सकता हूँ? नहीं, नहीं कर सकता। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अनुपात क्या होता है? अनुपात एक सरल रूप होता है, किन्हीं दो चीजों में तुलना करने का एक सरल रूप होता है जिनकी इकाई क्या होती है सर? सेम होती है। कहानी खत्म यहाँ तक, अनुपात हो गया, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा सर, ये एग्जाम में डेफिनेशन लिखने को नहीं आएगी, पर अगर आप इसको समझ लेते हैं तो आपके क्वेश्चन को समझने में आपको बहुत आसानी होगी, और ये आपको मैं प्रूफ कर दूंगा लास्ट तक, ठीक है। अब बस बने रहिएगा। अब अपन समझते हैं अनुपात तो हो गया, अब समझते हैं व्हाट इज समानुपात, ठीक है। तो जैसे कि मैंने कहा कि मैं हूं और मेरी मैडम है, अगर मैं घर से निकलूंगा बाइक लेके तो दो सौ लेके निकलता हूं, मेरी मैडम अगर निकलेगी तो सौ लेके निकलती है। ऐसे ही ऐसे ही एक और कहानी है मेरे दोस्त की। अब मेरे दोस्त के पास क्या है, मेरा जो फ्रेंड है, ठीक है, मेरा एक फ्रेंड है और उस फ्रेंड की भी वाइफ है, शादीशुदा बंदा है वो भी, ठीक है। तो मेरा जो दोस्त है सर, मेरा जो दोस्त है और उसकी वाइफ है। अब मेरा दोस्त थोड़ा अमीर परिवार से है, उसके पास है सर कार, उसके पास है सर कार। उसकी वाइफ गली मोहल्ले में किसी कटलरी की दुकान पे नहीं जाती, उसकी वाइफ जाती है किसी मॉल में बड़े से, ठीक है, किसी मॉल में जाती है। अब सोचो बाइक से निकल रहा हूं तो मैं दो सौ लेके निकल रहा था, कोई दिक्कत थी नहीं, पर अगर मैं कार लेके निकल रहा हूं तो दो सौ में काम बनना नहीं। अगर कार पंचर हो गई या ट्यूब फट गया या डीजल खत्म हो गया तो दो सौ के डीजल में कुछ भी नहीं होना। तो मेरा दोस्त कम से कम जब घर से निकलेगा कार लेके तो कम से कम वो चाहता है कि मेरे पास हजार रुपए मेरे पास पर्स में होने चाहिए। ऐसे ही उसकी वाइफ जो है वो चाहती है अगर मैं कार में बैठ के कहीं जा रही हूँ, किसी मॉल में कोई चीज़ मुझे पसंद आ गई तो कम से कम मेरे पास पाँच सौ रुपये तो होने चाहिए खरीदने के लिए, ठीक है। अब जब मैंने यहाँ कंपेयर किया तो दो जीरो दो जीरो कैंसिल हो गए सर, पाँच एकम पाँच, पाँच दुआ दस, दो अनुपात एक। क्या रेशो आया सर? दो अनुपात एक। अब आप देखो एक्चुअल में मेरा खर्चा अलग था, मेरी मैडम का खर्चा अलग था, मेरे दोस्त का खर्चा अलग था, उसकी वाइफ का खर्चा अलग था, पर जब हमने इसका तुलना करी, मेरी और मेरी वाइफ की तुलना की, मेरे दोस्त की और उसकी वाइफ की तुलना की, तो पता चला कि सर रेशो तो सेम आ रहा है, अनुपात तो दो अनुपात एक यहाँ भी आ रहा है और दो अनुपात एक यहाँ भी आ रहा है। तो समानुपात क्या होता है? समानुपात क्या होता है? जब कोई दो अनुपात आपस में बरोबर हो, जब कोई दो अनुपात आपस में बरोबर हो, जैसे देखो ये अनुपात और ये अनुपात समान बराबर है, हाँ वैल्यूज अलग अलग थी पर दोनों अनुपात निकलने पर, दोनों की तुलना करने पर वैल्यू बराबर आ रही है, इसको हम कहेंगे समानुपात। और हमेशा समानुपात को इस चार बिंदी से दिखाते हैं, अनुपात को हम दिखाते हैं दो बिंदी से।
समानुपात को दिखाते हैं चार बिंदी से। तो डेफिनेशन आपको सर क्लियर हो गई होगी, कोई प्रॉब्लम है नहीं, ठीक है। ये जो नोट्स है सर, अगर आप नोट कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर ये नोट्स, ये जो पूरा पीडीएफ नोट्स आपको चाहिए तो आप उड़ान डिजिटल ऐप डाउनलोड कर लें, वहां पर आपको ये नोट्स अवेलेबल हो जाएगा वीडियो class के साथ। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो नोट्स आप वहां से डाउनलोड करें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अनुपात जो होता है उसको हम कैसे दिखाते हैं, ठीक है। तो अनुपात का जो सिंबल होता है सर वो ऐसे होता है, जैसे मान लो मैंने दो चीजों को लिखा ए अनुपात बी, तो ये अनुपात को दिखाता है। मैं इसी चीज को ऐसे भी लिख सकता हूं सर, ए बटा बी, कोई दिक्कत नहीं है, ये एक लिखने का तरीका हो गया। ऐसे ही समानुपात को दिखाने का जो तरीका होता है, समानुपात का मतलब मैंने बता दिया है। समानुपात का मतलब होता है जब कोई दो अनुपात आपस में बरोबर होते हैं, जब कोई दो अनुपात आपस में क्या होते हैं सर, बरोबर होते हैं, तो हम क्या कहते हैं, समानुपात कहते हैं। तो अगर मैं कहूं कि ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी, क्या समझते हो कि ये वाला अनुपात और ये वाला अनुपात आपस में बराबर हैं, इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, समानुपात कहेंगे। तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूं, इसको हम लिख सकते हैं सर, इसको हम लिख सकते हैं ए बटा बी, इसका मतलब होता है बराबर सी बटा डी। कहानी समझ में आ गई यहां तक? चलो आगे बढ़ते हैं। अब अनुपात और समानुपात की परिभाषा को हम समझ लिया, हमने ये भी समझ लिया कि सरल रूप होना चाहिए, उसी को हम अनुपात कहेंगे, कठिन रूप को अनुपात नहीं कहेंगे। तो क्वेश्चन को शुरू करने से पहले हम छोटा सा, ये जो हमारी class रहेगी आपकी बेसिक वाली रहेगी, पर इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर आपने इस बेसिक class को बड़े अच्छे से आराम से देखा, समझा और नोट किया तो आपको अनुपात के किसी सवाल में कोई दिक्कत नहीं होनी होगी। आप किसी भी यूट्यूब चैनल पर, किसी भी पेड कोर्स में, किसी भी टीचर से आप पढ़ें, आपको उसका पढ़ाया बिल्कुल समझ में आएगा। अगर आप इस बेसिक class को अच्छे समझ लेते हैं तो, और खुद भी जब आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो खुद ही आपका दिमाग इस लेवल का हो जाएगा कि आप खुद ही चीज़ों को क्रैक करने लग जाएंगे, ठीक है ना, आप खुद ही चीज़ों को सर क्रैक करने लग जाएंगे। चलिए तो अब आते हैं, तो सबसे पहला टाइप अनुपात में अपन शुरू कर रहे हैं, टाइप नंबर फर्स्ट, ठीक है। टाइप नंबर फर्स्ट में अपने जो सवाल रहेंगे वो क्या रहेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली चीज टाइप नंबर फर्स्ट में भी हम पार्ट ए की अगर बात करें तो इसमें आपके पास होगा, जैसे मान लीजिए सवाल है एक बटा दो अनुपात दो बटा तीन अनुपात तीन बटा चार, ठीक है। तो आप मुझे बताओ क्या ये अनुपात सरल रूप में है? नहीं है, क्योंकि मैंने कहा था सरल रूप में कब होगा, जब वो सिंपल फॉर्म में दिख रहा हो। अभी हमें यहाँ तकलीफ क्या दे रहा है, ये बटे वाला नंबर, ये अपॉन वाला नंबर, ये अपॉन वाला नंबर, ठीक है। तो आप सोचो अगर मैं इसको सरल रूप में करना चाहता हूं, अगर मैं इसको सरल रूप में चाहता हूं तो मैं क्या करूंगा, मुझे ये दो को हटाना है, मुझे ये तीन को हटाना है, मुझे ये चार को हटाना है। तो अपन एक काम करें ना, एक ऐसे नंबर से इसको अपन गुणा कर दें, ठीक है, एक ऐसे नंबर से गुणा कर दें कि दो से भी वो नंबर कट जाए, तीन से भी ये नंबर कट जाए और चार से भी नंबर कट जाए। यहाँ एक ऐसा नंबर लिखते हैं जो दो के पहाड़े में भी आता हो, तीन के पहाड़े में भी आता हो और चार के पहाड़े में भी आता हो। पहाड़ा मतलब होता है सर मल्टीपल, और मल्टीपल मतलब होता है L C M, M multiple. तो हम यहाँ पर जो नंबर लिखेंगे वो होगा L C M of, L C M of two three and four.
एलसीएम क्या होता है दो तीन चार का? दो तीन चार का एलसीएम होता है एक ऐसा नंबर जो दो से भी कट जाएगा, तीन से भी कट जाएगा और चार से भी कट जाएगा। तो मुझे लगा कि एलसीएम जो है वो कितना है सर? बारह है। बारह एक ऐसा नंबर है दो के पहाड़े में भी आता है, तीन के पहाड़े में भी आता है और चार के पहाड़े में भी आता है, बरोबर है सर। अब अगर मैं इसको देखना चाहूं तो दो से ये कितनी बार कटेगा? छह बार, और छह कम कितना हो जाएगा? छह अनुपात। तीन से कितनी बार कटेगा? चार बार, चार दुआ कितना हो जाएगा सर? आठ। चार तिया बारह, ये तीन बार कटा और तीन तिया कितना हो गया? नौ। तो ये होता है सर सरल रूप, ये होता है सरल रूप। और मैंने कहा था कि सरल रूप को ही हम सर क्या कहते हैं? अनुपात कहते हैं। सरल रूप को हम क्या कहते हैं? अनुपात कहते हैं। मतलब कोई चीज है जो छह अनुपात आठ अनुपात नौ के अनुपात में है, ठीक है। यहाँ तक किसी को डाउट? एलसीएम, अगर किसी बच्चे को एलसीएम नहीं समझ आ रहा है कैसे निकालते हैं तो एक टॉपिक एलसीएम अलग से पढ़ेंगे। फिलहाल मैं कह रहा हूं कि ये जो नंबर है ये इन तीनों का एलसीएम है और वो बारह है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं सर। सपोज मान लीजिए दूसरा सवाल आपके पास फिर से आप सॉल्व करना, ठीक है। मैंने लिखा दो बटे तीन अनुपात एक बटे पांच अनुपात तीन पांच बटे छः। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो इसका सरल रूप क्या हो जाएगा? इसका सरल रूप क्या हो जाएगा सर? सवाल नंबर दो, इसका सरल रूप क्या हो जाएगा? तो इसका जो सरल रूप होगा तो थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे चीजों की, आराम आराम से नहीं करना है। आप सभी को पता है तीन का, पांच का और छह का एलसीएम सर आएगा तीस। एलसीएम कितना आ जाएगा? तीस, है ना। तीस एक ऐसा नंबर है जो पांच के पहाड़े में भी आता है, तीन के पहाड़े में भी आता है और छह के पहाड़े में भी आता है। तो तीन से जब इसको काटोगे तो दस बार कटेगा और दस का गुणा दो में करोगे तो आंसर आएगा बीस, ठीक है। पांच से जब इसको डिवाइड करोगे तो पांच छः तीस, है ना, फाइव सिक्स जा थर्टी, छह बार गया और छह एकम छह, ठीक है। छह से इसको काटोगे तो पांच बार और पांच गुणा पांच में करोगे तो पच्चीस, तो यह आपका सरल अनुपात आ गया। इसको बोलते हैं सरल रूप। तो ये हो गया एक टाइप का सवाल। मतलब कहीं भी कहीं भी बेटा आपको ऐसा दिखे तो सबसे पहली फुर्सत में आप उसको सरल करके ऐसा लिखेंगे, बरोबर है सर, ठीक है यहाँ तक। चलिए तो कुछ क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस के लिए आ, दे सकते हैं, वो आप खुद सॉल्व करना, ठीक है। जैसे पांच बटे आठ, सात बटे बारह और पांच बटे छह, ये आप खुद करेंगे, ठीक है, ये आप खुद करेंगे। पांच बटे आठ, सात बटे बारह और पांच बटे आठ, सात बटे बारह, एक सवाल लिख दिया है पांच बटे छः, एक और लिख दिया पांच बटे छः। इसको आप खुद करेंगे सर, सरल करेंगे आप खुद, ये आपका सेल्फ काम है, आराम से करें, जल्दबाजी नहीं, हमें चीजें सीखनी है। चलिए तो वीडियो को पॉज करके आप इसको खुद सॉल्व कर लें, फिर आगे बढ़ें। तो टाइप नंबर फर्स्ट के हम सवाल पढ़े, उसमें ए टाइप में ऐसे सवाल हैं। सबसे पहला काम, किसी भी सवाल में आप कोई सा भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, अगर इस टाइप से फ्रैक्शन फॉर्म में कहीं दिख रहा है राजा, तो सबसे पहली फुर्सत में उसको क्या कर लोगे आप, सरल कर लोगे। कहानी खत्म, यहाँ तक आगे बढ़ते हैं। दूसरा हम डिस्कस करते हैं सर, दूसरा जो इसमें टाइप आता है बी पार्ट जो हम कर रहे हैं, बी पार्ट में क्या आएगा आपका, समझिएगा। यहां पर भी ऐसे ही क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, बट बट वो थोड़े से अलग होंगे, थोड़े से, ठीक है। वो क्या होंगे, जैसे मान लो मैंने लिखा है ए अपॉन में थ्री बी अपॉन में फोर और सी अपॉन में फाइव। और अगर मैंने आपसे पूछ लिया कि बताओ सर ए अनुपात बी अनुपात सी क्या होगा, तो सर कुछ भी नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। ए के बटे में जो लिखा है वही ए का वैल्यू हो गया, बी के बटे में क्या लिखा है चार, तो वही उसका क्या हो गया वैल्यू हो गया, और सी के अपॉन में क्या लिखा है पांच, तो वही उसका वैल्यू हो गया। तो ए अनुपात बी अनुपात सी क्या हो गया सर तीन चार पांच। ए अनुपात बी अनुपात सी क्या हो गया तीन चार पांच। अब ऐसा क्यों होता है सर, ये तो चलो समझ में आ गया, हम एग्जाम में कर भी लेंगे, पर बहुत सारे बच्चों का डाउट होता है कि सर ऐसा क्यों हो रहा है, क्या हमें ये रट्टा मानना पड़ेगा? तो ये रट्टा नहीं मानना है, इसका बेसिक चीज समझ लो। एक्चुअल में कॉन्सेप्ट क्या होता है इसके पीछे, वो कॉन्सेप्ट अपन समझते हैं सर कि ऐसा क्यों होता है कि जो नंबर बटे में लिखे हैं लिखा है वही उसका उत्तर है। मतलब ए का वैल्यू तीन है, बी का वैल्यू ही चार है और सी का वैल्यू ही पांच है, ऐसा क्यों होता है? तो आप सोचें, आप सोचें, एक मिस्टेक है बेटा इसमें, थोड़ा सा यहाँ इक्वल लगा लो, रेशो नहीं है ये इक्वल है, ठीक है। ए बटा थ्री, बी बटा चार और सी बटा पाँच तीनों आपस में अगर बराबर हैं तो ए अनुपात बी अनुपात सी का मान क्या होगा, ये आपको बताना था और हमने निकाल लिया। तो जो बटे में वैल्यू लिखी है वही ए का मान होगा, जो बटे में बी लिखा है वही बी की वैल्यू होगी और जो बटे में पाँच लिखा है वही सी की वैल्यू होगी। चलिए, तो ऐसा क्यों होता है? तो जब भी इस सवाल में, दुनिया के किसी भी सवाल में अगर आपको ऐसे इक्वल इक्वल के साइन दो बार दिख जाएं, क्या दिख जाए, दो बार या दो से ज्यादा बार किसी भी दुनिया के सवाल में ऐसा कहीं साइन दिख जाए तो आंख बंद करके आप एक काम कर सकते हो सर, इस पूरे के बराबर में मान लो कि इसका आंसर के आ रहा है। जैसे इसने क्या दिया है A upon B, sorry A upon three, B upon four और सी अपॉन फाइव। तो आप सोचो सर कोई ए नंबर है जिसका तीन से भाग देने पर कोई आंसर आता होगा, कोई बी नंबर है जिसमें चार से भाग देने पर कोई आंसर आता होगा, और कोई सी नंबर है जिस पर पांच से भाग देने पर भी कोई आंसर आता होगा। बट एक और कहानी है कि इन तीनों आंसर जो है वो बराबर है, मतलब जो आंसर इसका आता है वही आंसर इसका आता है, वही आंसर इसका आता है। तो मैंने मान लिया कि जो आंसर आता है वो के है, वो आंसर क्या है, के है। अब सोचो सर ये भी के के बराबर है, ये भी के के बराबर है और ये भी के के बराबर है। तो मैं कह सकता हूं कि सर ए भी के के बराबर है तो ए का मान क्या हो जाएगा, अगर ए जो है ए बटा तीन जो है वो किसके बराबर है, के के बराबर है। तो ए का मान अगर हम यहाँ से निकाले तो तीन गुणा में जाएगा उधर, ये तीन गुणा में जाएगा, तो सर ए का मान कितना हो जाएगा, ए का मान भैया हो जाएगा तीन के बरोबर, हाँ या ना। अगर ए का मान तीन के है तो तुम सोचो ना बी का मान कितना आ जाएगा सर, चार के, और सी का वैल्यू कितना आ जाएगा सर, पांच के। अब हमसे क्या पूछा था, हमसे सवाल में पूछा था ए अनुपात बी अनुपात सी, तो ए का वैल्यू कितना है सर, फोर के है ना, बी का हाँ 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 ए का वैल्यू थ्री के ना, ए का वैल्यू कितना है सर, थ्री के, बी का वैल्यू कितना है फोर के और सी का वैल्यू कितना है सर फाइव के। तो अब क्या ये अनुपात है? नहीं, ये अनुपात नहीं है। अनुपात उसको कहते हैं जो सरल रूप में हो, मतलब जो भी इसमें कॉमन नंबर है उसको काटना होता है। तो काट दिया के, के और के कैंसिल हो गया, तो आंसर क्या है तीन, चार और पांच। तो ये था अपना बेसिक तरीका, ये था बेसिक फंडा, ये बेसिक फंडा था। ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है, तो ये रहा हमारा कॉन्सेप्ट, ये रहा अपना सर कॉन्सेप्ट, ठीक है। अब कॉन्सेप्ट तो हमने सीख लिया, बट एग्जाम में हम ऐसे नहीं कर सकते ना सर। अगर हम एग्जाम में ऐसा करेंगे तो होगा क्या, होगा क्या सर कि अगर आपने एग्जाम में ऐसे सॉल्व किया तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा, बहुत ज़्यादा समय आपको लग जाएगा। तो हम क्या करेंगे, अब से चीज़ों को याद रखेंगे कि सर अगर ऐसे इक्वल दिया हो तो जो अपॉन में नंबर है वही उसका क्या होता है वैल्यू। अब जब हम कोई सवाल सॉल्व करेंगे तो वहाँ ध्यान देना, वहाँ हम रिपीट नहीं करेंगे चीज़ों को, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, इसका आपको रिविजन होना चाहिए चीज़ों का। मैं डायरेक्टली लिख दूंगा A equal to three, B equal to four, C equal to five. उस केस में आप ये ना पूछें कि सर ऐसा क्यों, ठीक है, ये मैं आपको डिस्कस कर चुका हूँ। आगे बढ़ते हैं, अब एक और सवाल लेते हैं, ठीक है। ये आपका बी टाइप में पहला सवाल हो गया है ना, या फिर इसको तीसरा दे दो, दो सवाल हमारे हो चुके थे, तीसरा और ये चार नंबर। चौथा सवाल हम देख रहे हैं सर, अगर मैं ध्यान सोचो, अगर मैं यहाँ लिख दूं दो बटा दो ए बटा तीन, ठीक है, बराबर तीन बी बटे चार बराबर चार बी चार सी बटे पाँच, सोचो ये एक सवाल है। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने एक चीज सीखी, क्या सीखी कि जो अपॉन में होता है, जो बटे में होता है वही उसका वैल्यू होता है। पर यहाँ कहानी उल्टी है, यहाँ ऊपर दो है, ऊपर तीन भी है, ऊपर चार भी है। ऊपर अकेला ए होता तो उसका वैल्यू ये होता, अगर ऊपर अकेला ये होता तो उसका वैल्यू तीन होता, पर अब ये अकेला नहीं, उसके साथ में दो भी है। तो हमारा काम क्या बनता है, ये दो को गायब करना है, ये तीन को गायब करना है और ये चार को गायब करना है। सर दो को, तीन को और चार को अगर हमें गायब करना है तो एक काम करते ना, हम इस नंबर में भाग देते थे। किसका भाग देते थे सर, इसमें हम भाग देते हैं किसका, एक ऐसे नंबर का जिससे दो भी कट जाए, तीन भी कट जाए और चार भी। तो एलसीएम लेंगे दो तीन चार का बारह, ठीक है। तो हम बारह से इसको भी भाग देंगे ताकि दो कट जाए, बारह से इसको भी भाग देंगे, तीन से बारह कट जाएगा, चार से भी बारह कट जाएगा। तो हमने तीनों में भाग दिया। मेरी बात को समझना बेटा, पहले हमें किसको गायब करना था, तीन को, पांच को और छह को, इनको गायब करना था तो हमने इनका एलसीएम लेके गुणा किया था। नीचे वाले नंबरों को गायब करना था तो हमने गुणा किया था। अगर ऊपर वाले नंबरों को गायब करना है तो हमें भाग देना पड़ेगा, क्लियर सी बात है। चलिए तो अब सोचो, अगर मैं दो से बारह को काटूंगा, यह हम गुणा कर रहे हैं सर, इस बारह का भाग यहाँ भी दे रहे हैं, यहाँ भी और यहाँ भी, ब्रैकेट का मतलब यही होता है। तो दो से बारह को काटेंगे कितनी बार कटेगा, छह बार, और छह तिया कितना हो जाएगा, अट्ठारह। तो हम इसको लिख दें ए बटे अट्ठारह। सोचो जरा, हाँ या ना। फिर सर तीन से बारह कितनी बार कटेगा, चार बार, और चार चौक कितना हो जाएगा, सोलह, तो बी बटे कितना हो गया, सोलह।
फिर चार सी कितनी बार कटेगा? तीन बार, चार तिया बारह और तीना पंजे पंद्रह, तो ऊपर सी है नीचे हो गया पंद्रह। अब हम ये सोचेंगे जैसा हमने ऊपर सीखा है वही लॉजिक यहाँ है, आपको चीजों को जोड़ के चलना पड़ेगा, रट्टा मारने से मतलब नहीं। इस चीज को समझोगे तो ये चीज और अच्छे समझ में आएगी, इसको समझोगे तो आगे की चीजें समझ में आएगी, मजा आ जाएगा आपको, ठीक है। अब हमें पता है कि सर अगर ए बी और सी ऊपर अकेले हैं, नीचे कोई नंबर है, तो नीचे वाला नंबर ही उसका वैल्यू है। मतलब मैं सीधे बोल सकता हूं कि ए अनुपात बी अनुपात सी जो होगा वो क्या होगा, वो होगा अट्ठारह अनुपात सोलह अनुपात पंद्रह। यही आपका आंसर, यही आपका रेशो। चीजें समझ में आपको आ गई है। अगर अगर किसी को दिक्कत आ रही है तो एक बार वीडियो को वापस रिपीट करके देखो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको कम समय में क्वालिटी कंटेंट देना चाह रहा हूँ, बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन भी करवाऊंगा तो कोई मतलब नहीं है, बस प्रैक्टिस होगी उसकी। तो प्रैक्टिस के लिए आप खुद क्वेश्चन सॉल्व करें, खुद मेहनत करें, कोई दिक्कत आपको आएगी नहीं, ठीक है। चलिए, तो तीसरा जो टाइप अपने पास आ रहा है, तीसरा जो अपने पास इसमें टाइप है वो क्या है देखिएगा। मान लीजिए ये अपॉन में था, ठीक है, एक और सवाल अपन ले लेते हैं, ठीक है। मैंने कहा कि दो ए बराबर तीन बी बराबर आठ या सात सी, सोचो अब मुझे निकालना है ए अनुपात बी अनुपात सी, ठीक है। ये अपना तीसरा सवाल हो गया। सवाल नंबर कौन सा हो गया सर? तीन, चार और ये पांच, पांचवा सवाल, ठीक है। पांचवा सवाल अपना क्या है, तो अब हमने ये सीखा कि सर अगर ऊपर नंबर अकेला है तो नीचे वाला नंबर ही, नीचे वाला नंबर ही उसका वैल्यू होता है। ऊपर अकेला नंबर है ए तो नीचे वाला नंबर उसका वैल्यू होगा, बी का वैल्यू उसके नीचे क्या है सोलह, तो सी उसका वैल्यू हो गया, सी का वैल्यू पंद्रह हो गया। अब यहाँ क्या है, यहाँ सर नीचे कुछ है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, एक काम करो, हम क्या करेंगे, कुल मिला के हमें ऊपर नंबर अकेला ए चाहिए तो इसको गायब करना है, तीन बी बरोबर सात सी। ना तो हमें ये दो चाहिए, ना तो ये हमें तीन चाहिए, ना तो हमें सात चाहिए। तो दो का, तीन का और सात का अगर हम एलसीएम लेंगे तो सात या इक्कीस दो बयालीस आएगा। एलसीएम कितना आएगा, बयालीस। तो हमने इसको क्या कर दिया, बयालीस से क्या दे दिया, भाग। इस पूरे को हमने क्या कर दिया, इस पूरे को हमने दे दिया फोर्टी टू से डिवाइड। इस पूरे को हमने क्या कर दिया, फोर्टी टू से डिवाइड। फोर्टी टू क्या है, बयालीस सर दो के पहाड़े में भी आता है, तीन के पहाड़े में भी आएगा और सात के पहाड़े में भी आएगा। तो ये जो बयालीस है वो दो का, तीन का और सात का एलसीएम है। क्या है, एलसीएम है। अब अगर हम दो से इसको काटेंगे तो कितनी बार कटेगा, इक्कीस बार। तो ए बटे में कितना हो जाएगा, इक्कीस बराबर। तीन से इसको काटेंगे कितनी बार कटेगा, चौदह बार। ए बटे कितना हो जाएगा, चौदह, बी बटे चौदह, ठीक है। और सात से काटेंगे तो सात छह बयालीस, सी बटे कितना हो गया, छह, सात छह बयालीस। तो अब आप सोचो, आप सोचो कि सर अभी थोड़ी देर पहले तो हमने सीखा था कि अगर ऊपर सिंगल अल्फाबेट या कोई लेटर है और नीचे एक वैल्यू है तो नीचे वाली वैल्यू ही उसका क्या होता है, आंसर होता है। नीचे वाली वैल्यू ही क्या होता है, आंसर होता है। तो ए अनुपात बी अनुपात सी क्या हो गया, आसान सी बात है सर, ये इक्कीस हो जाएगा, इसका वैल्यू ये हो जाएगा चौदह और इसका ये वैल्यू ये हो जाएगा छः। तो यही आपका आंसर। कुछ सिंप्लीफाई हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है। तो यही आपका सरल रूप हो गया रेशो का।
समझ में आ गई बात आपको? देखो तीन चीजें देखी आपने। पहले क्या देखा हमने कि अपॉन में एक नंबर लिखा है तो हमें पता चल गया कि डायरेक्टली यही वाला नंबर इसका वैल्यू होता है। फिर हमने यहाँ पर देखा कि सर ऊपर भी नंबर है नीचे भी नंबर है, नीचे नंबर है तो तो अच्छी बात है वही वैल्यू होता है, पर वो कब आंसर होगा जब यहाँ ये दो ना हो, यहाँ ये तीन ना हो, यहाँ ये चार ना हो। अब दो को तीन को चार को हटाना है तो हमने बटे कर दिया, भाग किससे, बारह से, पूरे को बारह से भाग किया तो दो कट गया छह बार, तीन से कट गया चार बार और चार से कट गया तीन बार। दो से ये कटा छह बार, छह का गुना तीन में किया तो कितना आ गया अट्ठारह, तीन से कटा ये चार बार, चार का गुना चार में कितना आ गया सोलह, चार से कटा ये तीन बार, तीन का गुना पांच में गया पंद्रह। अब हमें क्या नंबर मिल गए, ए के अपॉन में अट्ठारह, बी के अपॉन में सोलह, सी के अपॉन में पंद्रह। मतलब ए का वैल्यू अट्ठारह हो गया, बी का वैल्यू सोलह हो गया और सी का वैल्यू पंद्रह हो गया। तो ए अनुपात बी अनुपात सी क्या हो गया, अठारह अनुपात सोलह अनुपात पंद्रह। ऐसे यहाँ पर अपॉन में कुछ नहीं था, पर हमें पता है कि ए का वैल्यू अपॉन वाला तभी होगा जब ए के साथ में कुछ ना हो। तो हमें यहाँ से ये दो हटाना है, ये तीन हटाना है और ये सात हटाना है, तीनों को हमें गायब करना है। तो हमने गायब कर दिया, कैसे, एलसीएम लिया और डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, तो ये आपका जो था आपका पोर्शन ए जो आपका है, टाइप ए और टाइप बी आपका हो गया है ना। एक्चुअल में टाइप ए में ही पोर्शन ए पोर्शन बी हो गया है। देखो सबसे पहले अपने शुरू किया अनुपात का टाइप वन के सवाल, उसमें पोर्शन ए और पोर्शन बी आपका हो गया। अब पोर्शन सी में क्या आता है वो समझते हैं। तो जो इसका पोर्शन सी आएगा, सी पोर्शन जो आ रहा है टाइप ए का, टाइप फर्स्ट का, टाइप फर्स्ट का जो पोर्शन सी है वो क्या है समझिएगा, ठीक है। इसमें आपको कैसे सवाल मिलने वाले हैं, तो इसमें एक सिंपल सी चीज आती है, ध्यान समझना। पहला सवाल ये आपको देगा, छठवां सवाल ये आपको देगा ए अनुपात बी प्लस सी और इसका मान दे दिया इसने दो अनुपात तीन, ठीक है, या पांच अनुपात सात, और बी अनुपात सी प्लस ए आपको दे दिया इसने, कितना दे दिया सर, सात अनुपात पाँच, सात अनुपात पाँच, ठीक है। यहां तक किसी को डाउट, या इसको भी पांच अनुपात सात ही लिख लो, चलो सात अनुपात पांच लिख दिया। आप सोचो पांच अनुपात सात ही लिख लेते सर, चलो पांच अनुपात सात। ये एक सवाल है और आपसे पूछेगा क्या सवाल में, वो बताएगा कि बताओ सर, बताओ सर ए का वैल्यू कितना है, है ना, बी का वैल्यू कितना है और सी का वैल्यू कितना है, या फिर पूछ लेगा बताओ ए अनुपात बी अनुपात सी बताओ। ये आपसे पूछा है, ये आपसे पूछा है, एक नए तरीका का सवाल है, अच्छा सवाल है, ठीक है, समझिएगा। तो आप यहाँ ध्यान दें कि यहाँ पर क्या हो रहा है।
कि ये ए है और ये बी प्लस सी है। अगर मैं A plus B plus C, अगर मैं तीनों को जोड़ूं A plus B plus C, तो आंसर कितना आ रहा है सर? सात और पाँच बारह आ रहा है। अच्छा यहाँ से अगर मैं देखूं कि A plus B plus C सबको जोड़ूं तो आंसर कितना आएगा? यहाँ भी बारह आएगा। A plus B plus C बारह आ रहा है। सर यहाँ भी तीनों को जोड़ने पर बारह आ रहा है, यहाँ भी तीनों को जोड़ने पर बारह आ रहा है, मतलब ए बी सी का जो वैल्यू जो दिया है वही एग्जैक्ट वैल्यू होना चाहिए, ठीक है। दैट मीन्स ए का वैल्यू कितना हो गया सर? बारह, पाँच। ए का वैल्यू कितना हो गया? पाँच। अच्छा बी का वैल्यू कितना हो गया सिंगल वाला? ये भी पाँच, ठीक है। और सी का वैल्यू क्या हो जाएगा? तो समझिएगा total A plus B plus C तीनों मिला के बारह है, तीनों मिला के कितना है? बारह है। उसमें से पाँच ये हो गया, पाँच ये दस ये हो गया, तो बचा कितना? दो। तो सी का वैल्यू कितना हो जाएगा? दो। सी का वैल्यू कितना हो जाएगा? दो। ये एक चीज हुई। अब मेरी बात को और ध्यान समझना, इतनी आसान चीजें हैं नहीं जितनी आप समझ रहे हो, है ना, पर अगर आप ध्यान दोगे तो आपके लिए आसान हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं सर, सवाल नंबर दो, छह के बाद ही अपना सात चल रहा है, क्वेश्चन नंबर सेवन। अब भैया एक बात समझना, मैंने फिर से कहा कि सर ए अनुपात बी प्लस सी और इसका मान है दो अनुपात तीन, और मैंने कहा बी अनुपात सी प्लस ए इसका मान है पाँच अनुपात सात। अब आप सोचो यहाँ पर कंफ्यूजन क्रिएट होगा। पिछले सवाल में टोटल यहाँ से किया था A plus B plus C तो भी बारह आया था, यहाँ से A plus B plus C किया तो भी बारह ही आया था, तो कोई प्रॉब्लम थी नहीं। पर यहाँ देखो जरा, अगर मैं यहाँ से A plus B plus C करता हूँ तो आंसर कितना आएगा सर? इन तीनों इसको और इसको जोड़ूं, ये दोनों मिला के तीन है, ये अकेला दो है, तो तीनों मिला के कितने हो गए? पाँच। इन तीनों को जोड़ने पर आंसर कितना आएगा? दो और तीन पाँच आएगा। कितना आएगा सर? पाँच। ये पाँच। और अगर आप यहाँ देखोगे कि बी अनुपात सी प्लस ए, इन तीनों को जोड़ोगे कितना आएगा? बारह। अब आप सोचो सर ए बी सी को मैं यहाँ से जोड़ रहा हूँ तो पाँच आ रहा है, यहाँ से ए बी सी को जोड़ रहा हूँ तो बारह आ रहा है, क्या ऐसा होना चाहिए? बिल्कुल नहीं होना चाहिए बेटा। तो दोनों जगह से जो वैल्यूज है वो बराबर आनी थी, दोनों जगह से जो वैल्यूज है सर वो वैल्यूज क्या आनी थी? बराबर आनी थी, अलग अलग वैल्यूज नहीं आनी थी। तो आप इसको बराबर करेंगे, यहाँ और यहाँ दोनों वैल्यूज क्या आनी चाहिए? बराबर। तो बराबर करने में क्या करेंगे? एलसीएम, वही कहानी, बराबर कैसे होता है? एलसीएम लेते हैं। पाँच और बारह का एलसीएम कितना आएगा सर? पाँच और बारह का जो एलसीएम आएगा वो आएगा सर साठ। पाँच और बारह का जो एलसीएम आएगा वो कितना आएगा? साठ। तो हमें यहाँ भी साठ लाना और यहाँ भी साठ। इस बारह का गुणा कर दो यहाँ कर दो, इस बारह का गुणा कहाँ कर दो? यहाँ। तो अगर मैं इस बारह का गुणा यहाँ करूंगा तो बारह दुआ कितना हो जाएगा? चौबीस।
और बारह तिया कितना हो जाएगा? छत्तीस। ठीक है यहाँ तक। ऐसे ही इस पाँच का गुणा करेंगे तो पच्चम पच्चीस और साता पना कितना हो जाएगा? पैंतीस। अब आप देखो, अब आप देखो कि इसको और इसको जोड़ने पर साठ आ रहा है और इसको जोड़ने पर भी साठ आ रहा है। अब हमारा इक्वेशन फिर से बैलेंस हो गया, चाहे ए बी सी को यहाँ से जोड़ो तो भी साठ आएगा, चाहे ए बी सी को यहाँ से जोड़ो तो भी साठ आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि सर हमारे ए का जो वैल्यू है वो कितना है? चौबीस है। हमारे बी का जो वैल्यू है कितना है? पच्चीस है। तो अगर हमें ए अनुपात बी अनुपात सी निकालना है तो ए का वैल्यू कितना हो गया? चौबीस, बी का वैल्यू कितना हो गया? पच्चीस, चौबीस और पच्चीस कितना हो गया? उनपचास। ठीक है, चौबीस और पच्चीस कितना हो गया? उनपचास। हमें पता है तीनों मिला करके कितना है? साठ। तीनों मिला करके साठ है, उसमें से ये दोनों उनपचास हो गए तो बचा कितना? ग्यारह। तो बचा जो ग्यारह वो कौन होगा? सी। तो यही आपका आंसर, ए अनुपात बी अनुपात सी, ए अनुपात बी अनुपात सी। क्लियर है बेटा यहाँ तक? ठीक है, चलिए तो छठवां सवाल और सातवां, टाइप सी, टाइप फ़र्स्ट का जो सी पोर्शन था वो ये था। इसमें एक और सवाल अपन देखते हैं, आप थोड़ा सा ध्यान देना। सपोज मान लो मैंने question number eight, question number आपके पास कौन सा आ गया sir? Eight, question number eight. तो क्वेश्चन नंबर एट को देखिए सर, क्या लिखा है एट में, ठीक है। प्रश्न नंबर एट में आप देखिएगा, ए अनुपात बी, ए अनुपात बी प्लस सी जो दिया है वो दिया है आपको एक अनुपात दो, एक अनुपात दो, ठीक है। और बी अनुपात सी प्लस ए पाँच अनुपात सात, बी अनुपात सी प्लस ए जो है वो है सर पाँच अनुपात सात। बेटा कहानी समझ में आ रही है क्या आपको? ठीक है। अब आप एक बात सोचो, अगर मुझसे वो पूछ ले कि बताओ सर सी अनुपात ए प्लस बी का मान क्या होगा, सी अनुपात ए प्लस बी का मान क्या होगा अगर हमसे पूछ ले तो क्या करेंगे? वही कहानी जो हम अभी तक करते आए, हम सॉल्यूशन कर रहे हैं बेटा, इधर ध्यान दो। अगर मैं यहाँ से A plus B plus C करूँ तो उत्तर कितना आ रहा है? तीन, और अगर मैं यहाँ से A plus B plus C करूँ तो उत्तर कितना आ रहा है? बारह। पर सर आना यहाँ पर बराबर था, तो बराबर करने के लिए हम क्या करते हैं सर? एलसीएम लेते हैं। अब आप सोचो, इस बारह का गुणा यहाँ करते हो, इस तीन का गुणा यहाँ करते हो तो भी आंसर आएगा, पर हमारा उद्देश्य इनको बराबर करना है। सोचो अगर मैं इस बारह को बारह ही रहने दूं, केवल केवल ऊपर वाले में यहाँ पर यहाँ पर चार से क्या कर दूं मैं? गुणा कर दूं, तो ये भी बारह बन जाएगा। ये बारह है, इसको बारह बना सकता हूं मैं, तीन में किसका गुणा करके? चार का गुणा करके। तो अपन ने क्या किया, अपन ने क्या किया, चार का गुणा कर दिया ऊपर, ठीक है। यहाँ पर हमने कर दिया चार का गुणा, तो चार का गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसमें कुछ मत गुणा करो, ये तो बारह ही है, यहाँ बारह लाना है तो चार से गुणा करना पड़ेगा, तो चार का यहाँ भी करेंगे तो ये हो जाएगा आपका चार एकम चार और ये हो जाएगा चार दुआ आठ। अब आप देखो इनको जोड़ने पर भी बारह आ रहा है, इनको जोड़ने पर भी बारह आ रहा है, आ रहा है बारह, बैलेंस हो गया। इसका मतलब कि सर ए का मान कितना हो गया? चार, ए का मान कितना हो गया चार, बी का मान कितना हो गया सर पाँच, बी का मान कितना हो गया पाँच, सी का मान कितना हो जाएगा, अच्छा तीनों मिल करके A plus B plus C तीनों मिलके कितना है चार तिया बारह है, A plus B plus C तीनों मिलके कितना है बारह है, तीनों बारह है, ये दोनों मिलके नौ हो गए तो बचा कितना तीन, तो वो कौन होगा सी। तो सी अनुपात ए प्लस बी कितना हो गया आपका नौ। अब क्या ये अनुपात है, नहीं, क्योंकि सरल रूप में नहीं है, तो तीन एकम तीन हो जाएगा और ये तीन तिया नौ, तो यही आपका आंसर। सी अनुपात ए प्लस बी का आंसर आपका यह आ गया। अब आपको चीजें अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है। यदि आपको चीजें समझ में आई है और बेहतर समझ में आई तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अगर आपको कोई समस्या आई है, कोई प्रॉब्लम है समझने में, तो आप वो भी लिखें कि सर हमें यहाँ पर इन इन चीज़ों में प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है, ठीक है। अब मैं आपको एक बात बता दूं कि मैं आपको ये चीज़ें जो करवा रहा हूँ इसके और भी तरीके हैं, पर इससे सरल और इससे ईजी तरीका आपको नहीं मिलेगा कहीं भी, और अगर मिला तो वो टाइम कंज्यूमिंग होगा, आपको टाइम बहुत लगेगा, आपको उसमें टाइम बहुत लगेगा। और आप यकीन मानिए SSC जीडी की एग्जाम कौन बच्चा निकाल पाएगा, कौन SSC जीडी का परीक्षा निकाल पाएगा, समझिएगा। आप मुझे एक बात बताएं, SSC जीडी ने आपको साठ मिनट सॉल्व करने के लिए क्यों दिए सर, जबकि सवाल अस्सी है, आपके पास टाइम है साठ मिनट का और आपके पास प्रश्न होंगे अस्सी। अगर SSC जीडी आपसे चाहता कि मैं बच्चे को ये पता करूं कि उसको कितना आता है, तो आपको वो समय देता, काम करने के लिए आपको समय देता कि वो उसको जो आता है वो बताए। पर फिर भी उसने सवाल आपको अस्सी दे दिए हैं, टाइम दिया साठ मिनट, मतलब एक सवाल के लिए एक मिनट भी नहीं दिया सर। तो फिर वो क्या चाहता है, ssc हमसे क्या चाहता है? ssc हमसे चाहता है कि कौन ऐसे बच्चे हैं, कौन ऐसे बच्चे हैं जो सवाल को पढ़ के कितनी जल्दी उस पर काम करके कितनी जल्दी उसका आंसर ला सकते हैं। मतलब कौन ऐसे बच्चे हैं जिनकी सोचने की क्षमता बहुत ज़्यादा है, जो बहुत स्पीड से चीज़ों को ख़त्म कर सकते हैं, स्पीड से वो डिसीजन ले सकते हैं, जल्दी जल्दी आंसर ला सकते हैं और बड़े फास्ट तरीके से डिसीजन ले सकते हैं कि मुझे यहाँ ये करना है। अच्छा, ssc आपसे यही चाहता है, वो चाहता है कि दुनिया में आता तो सबको है, पर जल्दी से कौन कर सकता है। अब ऐसा क्यों चाहता है SSC जीडी, ऐसा क्यों चाहता है सर? वो ऐसा इसलिए चाहता है कि जब आप किसी बीएसएफ में, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स में, सीएसएफ में भर्ती हो जाओ, तब आपके सामने जब कोई ऐसी समस्या आए जिसमें आपको इंस्टेंट डिसीजन लेना पड़े, तो उस बच्चे की इतनी क्षमता हो कि वो तुरंत समझ पाए कि गोली दागनी है या नहीं दागनी है। सर बात समझ में आ रही है? ठीक है, अगर वो सोचते ही रहेगा तब तक तो अपनी खोपड़ी में घुस जानी है, है ना। तो इसलिए SSC जीडी क्या चाहता है आपसे, वो चाहता है कि ऐसे बच्चों को सिलेक्ट किया जाए जिनके सोचने की कैपेसिटी अच्छी हो, जिनका डिसीजन लेने का तरीका फास्ट हो, जो जल्दी आंसर ला सकते हैं। इसलिए उन्होंने आपको समय कम दिया कि जो जल्दी जल्दी कर पाएगा उसके लिए ठीक है, जो नहीं कर पाए वो आराम से करता रहे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अपना टाइप जो सी था वो भी आपका कवर हो चुका है। अब डी टाइप में जो सवाल आएंगे वो कैसे आएंगे, ठीक है। टाइप डी के जो सवाल हैं वो बड़े सिंपल सवाल हैं। देखो जैसे मान लीजिए टाइप डी, है ना? डी टाइप के, टाइप तो फ़र्स्ट है पर उसमें डी पोर्शन अपना चल रहा है, पोर्शन डी अपना चल रहा है। तो डी में क्या आएगा सर? इसमें ऐसे सवाल आएँगे, जैसे मान लो बोल दिया ए अनुपात बी बराबर एक अनुपात दो और बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात पाँच, ठीक है? और आपसे सवाल में पूछ लेगा कि बताओ ए अनुपात सी कितना होगा, ए और सी का रिलेशन बताओ, ए और सी का रिलेशन बताओ। तो इसके सॉल्व करने के तरीके हैं, अब अपन उनको डिस्कस करते हैं, इसके तरीके क्या क्या हैं, कैसे कैसे हम इनको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। हम्म तो इसको सॉल्व करने के जो तरीके हैं अपने पास, पहला तरीका, ठीक है, और दूसरा तरीका, मैं दोनों तरीके आपको बता रहा हूँ, पहले उसको समझ लो। बेसिक क्या है, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, उस कॉन्सेप्ट को समझते हैं। इसका जो कॉन्सेप्ट है पहले उसको समझते हैं, फिर हम डायरेक्ट कैसे करेंगे, इंस्टेंट आंसर कैसे लाएँगे, जल्दी आंसर कैसे लाएँगे, उसकी बात करेंगे। तो ए अनुपात बी अनुपात सी की अगर हम बात करें तो इसको निकालने का तरीका क्या है, ऊपर वाले का ए बटा बी और मल्टीप्लाई कर दो बी बटा सी, ठीक है। तो ए बटे बी का मान कितना है, एक बटा दो, और बी बटे सी का मान कितना है, तीन बटे पाँच। तो आपका आंसर देखो बी से बी कट जाएगा तो आंसर क्या आएगा, ए बटे सी, और ए बटे सी कितना हो गया, तीन एकम तीन और पाँच दुआ दस, तो यही आपका आंसर हो गया, ए अनुपात सी आ गया। ए अनुपात सी कितना आ गया सर, तीन अनुपात दस। अब सोचो जरा, दिमाग पे प्रेशर डालो सर, हो क्या रहा है, वो ये रहा है कि जब हमें ए निकालना है तो हमने किसका गुणा किया, जब हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, ए की, तो हमने गुणा किसका किया, एक और तीन का। जब हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, सी की, तो हमने गुणा किसका किया, दो और पांच का। एक और तीन का गुणा किया कब, जब ए निकालना है। तो सर जब मुझे ए निकालना है, जब मुझे ए का वैल्यू निकालना है तो गुणा किसका हुआ, एक और तीन का। वो तो यहाँ भी कर सकता था मैं, मैं डायरेक्टली लिख सकता था तीन एकम तीन, बोलो हाँ या ना, ए का वैल्यू निकल गया। अब जब मैंने सी निकाला, जब मैंने सी निकाला तो सी निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ा, दो का और पांच का गुणा करना पड़ा, और दो पांच तो यहाँ भी है, तो क्यों ना मैं इन्हीं का गुणा कर लूं, पांच दुआ दस, पांच दुआ दस, पांच दुआ दस हो गया, ठीक है। तो अब से मुझे क्या समझ में आई बात कि मुझे हेमाली नहीं करना है, मुझे स्मार्ट वर्क करना है, जल्दी आंसर देना है। ए अनुपात बी दिया है, बी अनुपात सी दिया है, अगर आपको फर्स्ट और लास्ट निकालना है, फर्स्ट ए लास्ट सी, तो आप क्या करोगे, जब ए निकालना हो तो इनका गुणा कर लो, जब सी निकालना हो तो पीछे वालों का गुणा कर लो, डायरेक्ट गुणा कर लो सीधा। इसका गुणा करोगे तीन एकम तीन तो आपको ए मिल जाएगा, इसका गुणा करोगे तो आपको सी मिल जाएगा। क्लियर बात यहाँ तक। अब एक और तरीका होता है उसको भी समझ लेते हैं, ठीक है, जो कि आपको करना नहीं है, केवल मैं बता रहा हूं कि ऐसा ऐसा होता है। कुछ टीचर ऐसे भी सिखाते हैं कि सर ए और बी का रिलेशन क्या है, ए और बी का जो रिश्ता है वो एक दो का है, कितना है, एक दो का है। और बी सी का रिश्ता क्या है, तीन पाँच का है, बी सी का रिश्ता क्या है, तीन पाँच का है। तो वो कहते हैं, वो कहते हैं कि देखो ये जगह खाली रह गई सर और ये भी खाली रह गई, है ना। तो क्या कहते हैं, बोले खाली जगह में कब्जा करवा दो, यहाँ दो ने कब्जा कर लिया और इस तीन इसके साइड में जगह तीन पे कब्जा कर लिया, तो यहाँ से आपको मिलेगा तीन एकम तीन, तीन दुआ छः और पाँच दुआ दस, पाँच दुआ दस। तो फिर से आपका आंसर कितना आया? ए और सी को अगर देखें तो ए और सी का अनुपात कितना है? तीन और दस। ए और सी का अगर हम अनुपात देखें तो तीन अनुपात दस आ रहा है, ठीक है। पर आप सोचो, इसे करने में भी टाइम लग रहा है, इसको सॉल्व करने में भी टाइम लग रहा है, बट ये एक तरीका निकला जो फास्ट आंसर आ रहा है। पर अब एक डाउट है क्या, आप ये सोच रहे हो कि सर चलो ए सी निकालना हो तो इसका गुणा करोगे तो ए आ जाएगा, इसका गुणा करो सी आ जाएगा, कभी बी निकालना हो तो देखो इसमें बी आ रहा है, तो क्या ऐसा तरीका लगेंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। आप ध्यान दो, अगर मुझसे सवाल पूछ ले कि बताओ ए अनुपात बी अनुपात सी क्या होगा, तो बेटा तुमको ए और सी निकालते तो आ गया, ए और सी तो तुम्हें निकालते अच्छे से आ गया। ए कैसे निकलेगा? तीन एकम तीन, बी मुझे नहीं पता, सी कैसे निकलेगा? पांच दुआ दस। अब रही बात बी की, तो क्या करो, ए निकालना था तो हमने ए से गुणा किया, सी निकालना था तो ऐसे किया। अब बीच वाले की बात हो रही तो बीच वाले की जब बात हो तो बीच का क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तिरछा गुणा कर दो, तीन दुआ छह, तो ये आपका आंसर आ गया। देखो तीन दुआ छह, तो ए अनुपात बी अनुपात सी भी निकल गया। क्या आपको बातें समझ में आई? अगर आई है तो अपन एक और सवाल देखते हैं, एक और आप प्रश्न देखते हैं, सवाल नंबर डी पार्ट का। ये अपना क्वेश्चन नंबर कौन सा हो गया सर? आठ हो गया था, ये अपना हो गया नौ, और अब आगे हम बढ़ रहे हैं दस, सवाल नंबर दस। तो सवाल नंबर दस पे आ जाइए, दस को अपन समझते हैं दस में क्या लिखा है, ठीक है। तो ऐसे ही वो कुछ भी दे सकता है, जैसे मान लो मैंने दिया ए अनुपात बी इज इक्वल टू पांच अनुपात सात, है ना, फिर बी अनुपात सी इज इक्वल टू तीन अनुपात दो और सी अनुपात डी इक्वल टू एक अनुपात दो। अब सोचो सोचो जरा कि अगर मुझसे वो पूछता, अगर मुझसे क्या क्या पूछ ले, यदि मुझे एग्जाम में पूछे पहली चीज कि सर बताओ ए अनुपात डी क्या होगा, तो मुझे केवल ए और डी ही निकालना है बस, बाकी से मुझे मतलब ही नहीं है। फर्स्ट और लास्ट, जब फर्स्ट निकालना हो तो इसका गुणा करेंगे तो पांच तिया पंद्रह, और लास्ट निकालना हो तो इसका गुणा करेंगे, ठीक है ना, तो कितना हो गया सात दुआ चौदह, चौदह दुआ अट्ठाईस, तो ये आपका आंसर आ गया। अगर आपसे पूछ ले कि बताओ सर ए अनुपात सी क्या होगा, सोचो, अगर अच्छा ए अनुपात सी नहीं पूछ ले बी अनुपात डी बताओ, बी अनुपात डी, बी और डी का रिलेशन क्या होगा, तो शुरुआत कौन कहां से हो रही है, बी से शुरुआत हो रही है, बी से, तो हमें इससे मतलब ही नहीं, आप केवल इतने को देखो, बी से शुरू करना है, मतलब तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, और डी इसको छोड़ दो, ऊपर वाले पोर्शन को छोड़ दो ना, क्योंकि हमें बी से डी तक जाना है केवल। पहले हमें ए से डी तक आना था तो हमने ए से शुरू किया था, कहां तक आए थे हम, डी तक। अभी हमें केवल कहां जाना है, बी से लेके डी तक, कहां जाना है, बी से लेके डी तक। तो बी से शुरू करेंगे, तीन कम तीन, बी का वैल्यू आ गया, और लास्ट का गुणा करने पर क्या आता है, डी आता है, दो दुआ चार, तो ये आपका आंसर हो गया तीन अनुपात चार, ठीक है। टेंशन ना लो, अगर किसी को कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है तो बस पैसे से देखते रहो, लास्ट में एक ऐसी चीज बताऊंगा आपको आंसर आएगा ही आएगा, चाहोगे तब भी ना भूल पाओगे चीजों को, याद होगा ही होगा वो, ठीक है, ठीक है। यहाँ तक आगे आगे बढ़ते सर। अब अगर मुझसे वो पूछ ले कि तुम तो सीधा बताओ सर ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी क्या होगा? ठीक है, तो ए निकालना आपको आता है, शुरू वालों का गुणा करोगे तो ए आएगा, तो कितना आ गया? पंद्रह। आखिरी का निकालना भी तुमको आता है सर, सात दो चौदह, चौदह दो अट्ठाईस। रही बात दोनों बीच के की, अब आप कहोगे कि सर पिछले सवाल में केवल एक ही क्या बी निकालना था तो हमने क्रॉस कर लिया था, अब यहाँ तो बीच के दो दो नंबर बाकी है, बीच के दो दो नंबर अभी बाकी हैं, तो कैसे निकालेंगे? बीच के दो नंबर हमें निकालने तो कैसे निकालेंगे? तो सोचो, क्रॉस ही करेंगे, यहाँ भी कोई दिक्कत नहीं है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ से शुरू करेंगे, पहले चले क्रॉस और फिर चले सीधा, सात इक्कीस, इक्कीस एकम इक्कीस, तो ये बी आ गया। पहली शुरू से ही पहले नंबर से हमने क्रॉस मार दिया था तो बी निकल गया। अब दूसरे नंबर से क्रॉस मारना, यहाँ से चलना जरूर है पर क्रॉस यहाँ से ऑलरेडी एक बार हम क्रॉस ले चुके हैं, तो अब यहाँ से हमारा वो ऑप्शन खत्म हो गया। अब हम क्रॉस यहाँ से नहीं ले सकते, अब यहाँ से चलेंगे हम दो तक और दो से फिर क्रॉस लेंगे, तो सात दो चौदह और चौदह एकम चौदह, तो ये आपका आंसर, ठीक है। ये आपका ए अनुपात बी अनुपात सी और अनुपात डी आ गया। अब सोचो, अगर मैं यहाँ से ये समझना चाहूँ भैया, डायरेक्ट समझना है ना चीज़ों को, अब मैं आप क्वेश्चंस कम करवाने की कोशिश कर रहा हूँ और चीज़ें ज़्यादा समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। सोचो, अगर हमसे ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी पूछा है, ठीक है, तो मैं ये कह रहा हूँ, मान लीजिए यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ हैं, यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ हैं, आप अगर सीधा सीधा गुणा करोगे, सीधे सीधे गुणा करोगे तो क्या आएगा? ए आ जाएगा। ऐसे ही डी का निकालना हो तो सीधा सीधा लास्ट वालों का गुणा कर लो तो क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। पर जब आपको बी निकालना हो, सोचना, बी जब निकालना हो, जब बी आपको निकालना हो तो क्या होगा, यहां से क्रॉस लेना है, ठीक है। जब बी निकालना हो तो क्या करोगे, क्रॉस लोगे प्लस सीधा चलोगे फिर, तो ये बी निकल जाएगा। और जब सर आपको क्या निकालना हो, सी निकालना हो, जब आपको क्या निकालना हो, सी, तो आप देखो पहले हम क्रॉस ले चुके हैं तो अब हम क्रॉस नहीं लेंगे, अब हम यहां से क्रॉस नहीं ले सकते क्योंकि ऑलरेडी यहां ले चुके, तो अब पहले नीचे आएंगे फिर क्रॉस लेंगे। कहानी समझ में आ रही है आपको? आई होप कि आपको चीजें समझ में आ गई होगी। और अगर अभी भी नहीं आ रही तो मैं एक और चीज लेता हूं। चलो, ए अनुपात बी, बी अनुपात सी, सी अनुपात डी और डी अनुपात ई। चलिए सपोज मान लो इसने दे दिया एक अनुपात दो, थोड़ा दूर लिखते चीज समझ में आएगी, दो अनुपात तीन, तीन अनुपात चार, एक अनुपात, फिर से मैंने लिख दिया पाँच।
हमें निकालना है, हमें निकालना है ए अनुपात, हमें निकालना है ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी अनुपात ई। कहाँ तक जाना है? ई तक। ए निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, दो एकम दो, तीन दुआ छः, आपका ये आ गया छः। डी निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, ई आखिरी वाला क्या है? ई है, आखिरी वाला क्या है? ई, तो ई निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। तीन दुआ छः, छः चौक चौबीस और चौबीस पंजे कितना होता है सर? एक सौ बीस। अब बची तीन चीजें, बीच की तीन चीजें, बी सी और डी। तो क्या करेंगे, जब बी निकालेंगे तो क्या करेंगे, यहां से चले क्रॉस और चल गए सीधे, हाँ या ना, निकल जाएगा बी। फिर हम सी निकालेंगे तो क्रॉस हो चुके हैं एक बार, तो अब क्रॉस नहीं होंगे, अब पहले यहां आएंगे फिर क्रॉस चलेंगे फिर नीचे आएंगे। तीसरा यहां से भी क्रॉस होगा, यहां से भी होगा, तो अब यहां से ऑप्शन है ही नहीं, कहां आएंगे, सीधे यहां, फिर यहां से क्रॉस लेंगे। अब आपको चीजें क्लियर हो गई होगी सर। तो कितना आंसर आएगा, दो दुआ चार, चार तिया बारह, यह आपका हो गया बारह। तीन दुआ छः, छः तिया अट्ठारह और अट्ठारह एकम अट्ठारह, तीन दो तिया छः, फिर यहां से देखो ये आ रहा ना, इसका इसका और इसका गुणा करना है, तो तीन दुआ छः, छः चौक चौबीस और चौबीस एकम चौबीस, तो ये आपका हो गया आंसर। अब क्या ये एक सरल रूप है सर? क्या ये सरल रूप है? नहीं है। क्या ये सरल रूप है? नहीं है। तो आप क्या करोगे, इसको डिवाइड कर सकते हो, दो से काटोगे तीन बार, दो से काटोगे छह बार, अच्छा छह से ही कट सकता है ना ये तो, छः एकम छः, छः दो बारह, छः तिया अट्ठारह, छः चौक चौबीस और ये बीस बार। अब आप कहोगे कि एक और चीज है सर, क्या हमें ये डिवाइड करना पड़ेगा आखिरी में? तो इसका एक और आसान तरीका था, इसका एक और आसान तरीका था, वो क्या था देखो जरा, दो तीन, तीन चार और एक पाँच। इधर वालों से, इधर वालों से इधर वाला कोई नंबर हो तो काट सकते हो तुम लोग, काट सकते हो। क्यों? क्योंकि क्या होता है, जैसे ये दो से ये दो कट गया, ठीक है, ये तीन से ये तीन कट गया, अब बचा क्या है यहाँ पर चार, यहाँ पर पांच, ठीक है। तो अब आपका देखो आसान हो गया सवाल, अब बहुत आसान हो गया। इधर वाले नंबरों से क्या कर सकते हो, इधर वाले आप काट सकते हो, काट दिया हमने, दो से दो कट गया, तीन से तीन। अब क्या है, नंबर कम बचे। ए निकालना है तो क्या करोगे, ए निकालना है तो क्या करोगे, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी अनुपात ई। ए निकालना है तो इनका गुणा करोगे तो एक एकम एक। जब लास्ट का निकालना हो तो क्या करोगे, इनका, तो चारा पंजे कितना हो गया बीस। दो चीजें निकल गई सर। अब बची कौन कौन सी, बी सी डी। तो बी कैसे निकलता है, बी कैसे निकलता है सर, आपको सबको पता है बी कैसे आता है सर। क्रॉस मारेंगे और सीधा चलेंगे, तो यहाँ तो कुछ है ही नहीं, तो सीधा क्या आया, सीधा क्या आया एक।
हम्म, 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 हम्म। इसमें नहीं, ऐसे मत करना बेटा, इसमें कुछ मिस्टेक्स होगी, रहने दो। तो ये आपका सही तरीका, आप यहीं पे डिवाइड करें बेहतर रहेगा, ठीक है, यहीं पर आप डिवाइड करें। आगे बढ़ते हैं, तो अब आपका ये एक टाइप हो गया, ठीक है, कौन सा, ये कौन सा टाइप था अपना, डी वाला, ठीक है, डी टाइप हो चुका है आपका। अब लास्ट है अपना ई वाला, A B C D E type. Type first में पोर्शन ई, टाइप फर्स्ट में पोर्शन ई। तो पोर्शन ई में क्या होता है, सीधा सिंपल सा होता है, ए अनुपात बी दिया होगा दो अनुपात तीन, और आपसे वो पूछता क्या है, आपसे वो पूछता क्या है, आपसे ऐसा पूछ लेगा A square plus B square minus A B upon में A square plus B square plus A B. ये एक सवाल हो गया। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, सीधा ए का वैल्यू क्या रखोगे दो, बी का वैल्यू क्या रखोगे तीन। तो ए का वैल्यू रखोगे दो, तो यहाँ पर दो दुआ चार, यहाँ पर रखोगे दो, दो का वर्ग कितना हो गया चार, यहाँ पर क्या रखोगे तीन, तीन तिया कितना हो गया नौ, माइनस तीन दुआ छः, अपॉन में यहाँ भी चार प्लस नौ प्लस छः, कितना आंसर आएगा नौ और चार तेरह, तेरह में से छः गए तो सात, नौ और चार तेरह, तेरह और छः उन्नीस, तो आंसर आया सात अनुपात उन्नीस, यह आपका आंसर हो गया। पर यहाँ पर एक कंडीशन क्या है, यहाँ पर एक कंडीशन सर ये है कि आपको ध्यान देना पड़ेगा, क्या आपको सर ध्यान ये देना पड़ेगा कि ये जो है, जैसे यहाँ पर ए की पावर कितनी है दो है, यहाँ पर बी की पावर कितनी है दो है, और यहाँ पर ए की भी पावर एक है, इसकी भी एक है, तो कुल मिला के कितनी हो गई दो हो गई, ठीक है। ऐसे ही देखो यहाँ भी दो पावर, यहाँ भी दो पावर, यहाँ भी दो पावर, ऐसे यहाँ भी दो पावर, यहाँ भी दो पावर, इन दोनों के मिलके दो पावर। अगर ऐसा है, ऐसा है तो ही ऐसा होगा। अगर मान लो ये सवाल ऐसा होता, मान लो ये सवाल ऐसे नहीं होता तो उसका आंसर नहीं आता। मान लो यहाँ लिख दिया A square plus B square minus A, और अपन ने लिख दिया A square plus B square plus A. अब इसको आप सॉल्व नहीं कर सकते, इस चीज से इसका आंसर नहीं आएगा, इसका आंसर हम ज्ञात नहीं कर सकते, ज्ञात नहीं कर सकते। ये आपके पास एक ऑप्शन होगा, ज्ञात नहीं कर सकते। ऐसा क्यों, यह हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा आंसर हम निकाल सकते हैं और कौन सा नहीं निकाल सकते हैं? तो ऐसा पता ऐसे चलेगा कि देखो यहाँ पर घात कितनी है, दो है, यहाँ पर भी दो है, पर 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 यहाँ पर एक ही है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर दो और यहाँ पर एक ही है, तो यहीं से प्रॉब्लम होगी। इसको तो देखो ही मत, यहाँ दो है, यहाँ दो है, अगर यहाँ भी दो होती, अगर यहाँ भी घात दो होती तो हम इसको कर पाते, अदरवाइज नहीं कर पाएंगे। तो इन सारे पार्ट का, इन सारी टर्म्स की जो डिग्री है, इस टर्म्स की डिग्री, इस वाली टर्म की डिग्री और इस वाली टर्म की डिग्री मिला, डिग्री बोलते हैं सर इसकी पावर इसकी पावर मिला करके, ठीक है, इसकी डिग्री भी दो हो गई, तो सबकी जो डिग्री वो सेम आनी चाहिए। सारी टर्म्स की, नीचे वाली और ऊपर वाली जो सारी टर्म्स हैं उन सबकी टर्म्स की जो डिग्री है वो सेम आनी चाहिए। तो ही आप, अगर डिग्री सेम नहीं है ना तो आप सीधे लिख देना ज्ञात नहीं कर सकते, ज्ञात नहीं कर सकते। ठीक है यहाँ तक? तो ये आपका ई पोर्शन था। तो ये आज की अपनी एक class हुई है ना, एक class अपनी ये हुई है और इसके बाद दो class और होगी अनुपात की। एक में हम इन जो चीज़ों को आज सीखे हैं इनको अपने सवालों में यूज कर रहे होंगे, तुरंत चुटकियों में अपन आंसर ला रहे होंगे, तुरंत चुटकियों में आंसर आ रहे होंगे। ठीक है, तो एक और चीज़ है, बड़ी सिंपल सी है, ये हो गया अपना पोर्शन। एक और कर लेते हैं एफ, लास्ट एफ। इसमें क्या रहता है, बड़ी सिंपल चीज़ पूछी होती है। यदि तुम्हें ए अनुपात बी दिया हो, यदि तुम्हें ए अनुपात बी दिया हो, यदि सर आपको ए अनुपात बी दिया हो तो हम क्या करेंगे? अगर हमसे पूछे कि बताओ इसका वर्गानुपात क्या होगा, वर्गानुपात, तो ए और बी का जो वर्गानुपात होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ए वर्ग अनुपात बी वर्ग। कुछ नहीं, जो दिया है उसका वर्ग लगा के वर्गानुपात निकाल दो। अगर हमसे पूछ ले इसका घन अनुपात क्या होगा, घनानुपात, तो कह रहा है कि हमने ए और बी जो दिया है उसका घन अनुपात क्या होगा, तो घन लगा दो और घन अनुपात निकाल दो। ऐसे ही हमसे वो पूछ सकता है कि वर्गमूल अनुपात क्या होगा, वर्गमूलानुपात, वर्ग मूलानुपात। तो वर्गमूल अनुपात निकालना हो मेरे बेटा तो ये आपका आ जाएगा रूट, वर्गमूल लगाना पड़ेगा, वर्गमूल ए अनुपात वर्गमूल बी। ऐसे ही कभी कभार आपसे पूछ सकता है सर तीन और चार, ऐसे क्या पूछ सकता है, घन मूल अनुपात, घन मूल अनुपात बताओ, घन मूल मूलानुपात। तो घन मूलानुपात क्या हो जाएगा आपका, घन मूल लगाओगे, ए का घनमूल अनुपात बी का घनमूल, ठीक है, ए का घनमूल अनुपात बी का घनमूल। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। ये एक सिंपल सा सवाल होता है, एक सरल सा सवाल होता है जो एग्जाम्स में बार बार पूछा जाता है। SSC जीडी जैसी एग्जाम्स में तो पूछा जा रहा है, तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखें। कुछ बच्चों की डिमांड है कि सर इंग्लिश भी बता दो, तो इंग्लिश भी अपन बता देते हैं इसका। वर्गमूल अनुपात को बोलते हैं डुप्लीकेट, क्या बोलते हैं, डुप्लीकेट रेशो, डुप्लीकेट रेशो अनुपात। घनमूल को बोलते हैं ट्रिप्लिकेट रेशो, क्या बोलते हैं सर, ट्रिप्लिकेट रेशो, इंग्लिश में बोलते हैं ट्रिप्लिकेट रेशो। ऐसे ही वर्गमूल अनुपात को बोलते हैं sub duplicate ratio, sub duplicate ratio, और ये होता है sub triplicate ratio, sub triplicate ratio, triplicate ratio. Clear बात है यहाँ तक? एक एग्जाम्पल ले लेते हैं इसका अपन, कैसे सवाल आता है। जैसे वो आपसे पूछेगा कि चार अनुपात नौ है, ए अनुपात बी का जो मान दिया है वो क्या दिया है, चार अनुपात नौ, ठीक है, और आपसे पूछेगा इसका वर्गमूल अनुपात क्या होगा, वर्गमूल लानुपात, पूछेगा तो वर्गमूल अनुपात क्या हो जाएगा? तो इसका वर्गमूल अनुपात हो जाएगा, इसका भी वर्गमूल लगा दो और इसका भी वर्गमूल लगा दो, तो आंसर आएगा दो अनुपात तीन। तो ये हो गया वर्गमूल अनुपात। अगर वो पूछ ले, अगर वो पूछ ले कि बताओ, बताओ इसका घन अनुपात क्या होगा, घनानुपात, घनमूल नहीं बोल रहा है, घनानुपात बोल रहा है। तो घनानुपात का मतलब क्या हुआ कि जो चीजें हमें दी है उसका घन लगाओ, इस चार की पावर तीन अनुपात नौ की पावर तीन, तो ये आपका हो जाएगा कितना, चौंसठ, और ये हो जाएगा आपका सात सौ उनतीस। इस तरीके से आप चीज़ों को क्लिक करेंगे। आई होप कि आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। इसमें बहुत प्रैक्टिस की जरूरत नहीं है, सिंपल सा सवाल आता है, आपको समझ आ रही होगी। तो ये थी अपनी आज की पहली class. नेक्स्ट class जो अपनी होगी सेकेंड class, SSC जीडी की पहली class थी। सेकेंड class जो आपकी होगी उसमें अपन जितनी चीज़ आज हमने सीखी है उन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। उनका यूज़ कैसे होता है, उससे सवाल हमारे इजी कैसे होंगे, कैसे हम चुटकियों में आंसर दे पाएंगे इनका यूज़ करके, ठीक है। तो आप वीडियो को बहुत अच्छे से समझें, चीज़ों को प्रैक्टिस करें, चीज़ों की खुद से भी क्वेश्चन लिख सकते हैं दो चार आप, जैसे मैंने किया है वैसे कोई सा भी क्वेश्चन लिख लिया, सॉल्व करके देख लिया, ठीक है। और आगे जब हम class लेके आएंगे तो वहाँ पर आपको हमारे साथ में ही प्रैक्टिस करना है। उस केस में आपको ये नहीं होना चाहिए class सेकेंड में कि सर पुराना कॉन्सेप्ट क्लियर ही नहीं है अभी और हम आगे पढ़ रहे हैं। पहले इसको अच्छे से क्लियर करो, चीज़ों को समझो, फिर आगे बढ़ो। चीज़ों को छोड़ के नहीं बढ़ना है, वरना चीज़ें आपको आगे तकलीफ देती जाएगी, तो वो तकलीफ ना हो इसलिए हम बड़े आराम आराम से चीज़ों को कवर करते चलेंगे। तो ठीक है बेटा, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Thank you.